Hello everyone, welcome you all at Lucasthard Unlimited Study Zone. So, बच्चों, chapter number waves चल रहा है, मारा last chapter, class 11th NCRT book का. और कल हमने काफी कुछ topic cover करे, आपने देखे होगे कल की class में. आज उन topics के आँगे के topic हम cover करेंगे. एक बार मैं आपको बता देता हूँ, जो जो हम लोगोंने कल cover किया है, वो क्या-क्या था, उसको हम लोग देख लेंगे. कल जो हमने cover किया था, characteristics of medium propagation of wave बताया था, elasticity and inertia. इसके साथी साथ हमने introduction of wave complete किया था, water the sources of electromagnetic wave मैंने आपको बता दिया था. अब आईए, बात करते हैं अगले topic की. पहला जो हम बात करने जा रहे हैं आज के class में, जो है principle of superposition of wave आज हमारा अगला topic है. तो आज के topic की heading बना लीजे, बच्चों, copy में आप लोग principle of superposition of wave. ओके, principle of superposition of wave. पोजीशन आफ वेव. चलिए, देखे समझे क्या है बच्चों, यह principle of superposition of wave, यह कोई medium particle है, मान लीजे, यह medium में बैठा हूँ कोई particle है, और suppose यहाँ से यह कोई wave आ रही है, ओके, और यह wave medium के इस particle पर आ करके किसी समय टकराती है, ओके, तो wave क्या देती है particle को, wave, what is wave, wave is energy, energy, energy क्या करती, disturb करती, क्या करती है, disturb, तो किस form में disturb करेगी, मान लीजे, यह wave जो है, इस particle को, y1 vector का displacement देती है, कितना देती है, y1 vector का displacement, इस medium के particle को, दूसरी wave आती है, वो कितना displacement देती है, y2 vector, तीसरी वेवाती है वो कितना displacement देती है y3 vector इस तरीके से n waves आती हैं तो principle of superposition कहता है कि किसी medium के particle का जो net displacement होगा y vector जो होगा वो सभी अलग-अलग displacement का vector sum होगा बिलकुल उसी प्रकार से जैसे आप forces को जोडते थे जैसे आप intensity को जोडते थे वैसे ही आप अगर n particle का displacement yn है तो आप इनके सभी के displacement को जोड़ेंगे और आपको net displacement मिलेगा ये जो principle of superposition है ये 11th class के सांसा 12th class के लिए भी बहुत ज़दा important है और यह यही बात कहता है कि जो net displacement होता है किसका medium के particle का वो individual displacement का vector sum होता है कौन सा sum होता है vector sum yes तुम मैं इसको define करूँगा what is principle of superposition of wave when two or more waves reach simultaneously at a point then of the medium then the resultant displacement is the vector sum of the displacement produced by these waves separately अलग अलग separately waves का जो sum produce होता है उनके सभके vector sum के एककोल होता है let n waves reaches to the point and displacement of the wave by1 y2 y3 yn then y1 y vector equal to y1 plus y2 plus y3 plus y4 up to yn आई बात समझ में तो यह एक तरीके से आपको waves का जुड़ना सिखा रहा है क्या सिखा रहा है waves का जुड़ना अब waves किस आधार पे add होती है कौन सी waves add होती है कैसे add होती है तो superposition जब होता है तो वो अपने साथ साथ तीन phenomenon को ले के आता है superposition जब होता है waves का तो अपने साथ साथ वो तीन event को carry out करता है समझ में आया मतलब waves जब कई wave एक जगह पर आएंगी कई wave जब एक जगह पर आएंगी तो आपके सामने कुछ wave phenomenon wave की कुछ नई नई चीजें आपके सामने घटित होने वाली है उन चीजों का नाम है उन phenomenon का नाम है पहला नाम है interference क्या नाम है बिटा interference आपने सुना होगा interfere आपने सुना होगा interfere मतलब की दो दोस्त बात कर रहे थे ये दोस्त one था और ये दोस्त two था ये दोनों आपस में लड़ रहे थे ये दोनों आपस में क्या कर रहे थे तो क्या हो सकता है, हो सकता है दोनों अपनी दोसमनी छोड़के पहले इसको पीटें, कि तेरे को समझ में नहीं आ रहा है, हम लोग आपस में लड़ रहे हैं, और तु गाना गा रहा है, मतलब तु मेरा भी दोस्त नहीं है, मेरा भी दोस्त नहीं है, तो इन दोनों को गुसा ह पहले इसको पीटेंगे यह तो ऐसी कुछ होने वाला है कि दो वे तीन वे वापस में आ करके किसी पॉइंट पर टकरा जाएंगी और फिर कुछ होगा तो जो कुछ होने वाला है उसमें कुछ नाम है आपको मैं बता दू नेम्दा थ्री फिनॉमेन बेस्ट अंद प्रिंसपल of sub supposition principle of superposition की बेस पर फिन फिनुमनेज़रेंश इन्टरफेरेंस किया है इन्टरफेरेंस ठीक ना सलबॉर्ट टूपे बनेगी बीट्स क्या बनेगी नमबर टूपे बीड्स पर नमबर थ्री पर बनेंगे इस्टेश्टेशनरी वेप्स तो इन तीनों टोपिक को हम लोग Class 12 में आपको wave का superposition और interference भी बहुत सारा पढ़ना है, बुले, clear है मेरी बात आपको, चली अब आँगे बात करते हैं, अब हम पढ़ते हैं, एक type wave के छोटे-छोटे type पढ़ेंगे, सबसे पहले हम wave का type पढ़ेंगे, नंबर भन है progressive wave, कौन सी wave है, progressive wave, अब देखिए, कोई जैस कहते हैं, difference, या कहते हैं, किसी चीज को आप, वो करो, differentiate करो, है न, किसी चीज में comparison करो, किसी चीज में क्या करो, comparison, तो जो मैं, मैं बात कर रहा हूँ, type of waves की, आप मुझसे पूचोगे, सरी, type of waves क्या होता है, मतलब आप मुझे, मैं निये कह रहे हूँ कि, सब कितने-कितने type क्योंगी तो मैं बोलूँगा on the basis of क्या बोलूँगा on the basis of तो पहला on the basis of मैंने आपको कराया था type of wave आप बोलोगे कैसे करूँगा तो number one आएगा on the basis of पहला आपने कल बेशस देखा और पहला आपने कल बेशस देखा ओरीजिड है और बनती कैसे है तो बनती कैसे है उसके बेशस पर दो प्रकार की वेव निकल एकनिकल वेवRR और दूसरी क्या निकली electromagnetic wave याद आया एक बनती है medium से और एक बनती है एक propagate होती है मतलब medium के अंदर है ना origin मतलब की material required requirement क्या है इसकी और एक electromagnetic wave जिसको की किसी चीज के requirement नहीं होती है दूसरा दूसरा basis क्या था दूसरा basis था कि किस तरीके का type of vibration था type of propagation type of propagation तो type of propagation में आपने दो देखा कि एक जिसमें direction of propagation और एक जिसमें direction of vibration एक ही होती है उसको हम बोलते है longitudinal wave बुलिए ऐसा होनो और दूसरी जिसमें direction of vibration और direction of propagation एक दूसरे के perpendicular होते हैं उसको हम बोलते है क्या transverse wave कौन सी wave transverse एक और टाइप आ जाने वाला है wave का वेप का जो तीसरा type है वो एक तरीके से आपकी boundary के existence को बताता है कि कहां पर boundary है और कहां पर boundary नहीं है समझ गए मैंने यहां से साउंड बोल दिया अपने मुह से निकाल दिया क्या इस साउंड के लिए कोई boundary है क्या साउंड कहीं से लोट करके आएगा की चलता जाएगा चलता जाएगा आप खुले आसमान के इंजिए साउंड को बोल करके बोल दीजिए समझ गए जोर से आपने चिला करके बोल दिया पहाड़ों के सामने अंजली आई लव यू आई लव यू क्लियर सुनील शठी की स्टाइल में साउंड चलता जाएगा चलता जाएगा तो मैं बता रहा हूं आप बाउंडरी के बारे में मेरी फीलिंग है तो बाउंडरी को होती ही standing way. दुसरी कान से है standing wave clear हो गई मेरी बात. एक है progressive और एक है standing एक है फील कर ये progressive और a standing wave में फरक आ है कर आपने यहांपर कोई 받 कर रखी यह एँखं़ एंड छोफट है, भीक क्या है, आपने यहां पर इसंग Εख जायगा चाते जाते, जाते जाती, यहां पर समाप्त हो जाएगा फिर क्या लोट के वापस आएगा इस तरफ नहीं आता एक ही वे में जाएगा तो ऐसी वेब जो डिरेक्शन में एक ही डिरेक्शन में जाती रहे तो ऐसी वेब जो प्रोग्रेस होती रहती आंगे की तरफ कभी पीछे लोट के नहीं आती है उसको हम बोल ले लिया और उपर से इसमें कोई शक्र का क्यूब या आप लोग तो टोस्ट वाले पीढ़ी हैं टोस्ट और बिस्किट वाले और यदि कभी यहां से बिस्किट तूट करके टुप से अंदर चला जाए तो आप देखेंगे यहां पर वेब के छले बनते हैं उपर उपर यह स बनते की ने बनते यस तो यह जो वेब जो एक ही जगे पर बनती है और वहीपर समापत हो जाती है इसको बोलते है standing wave क्या बोलते हैं मेट आपयास को standing wave आहिए भास समाझ में न जो इसी जगह पर बनती Itu मुवमेंट नहीं देखियोंगे आपने इस वेफ की यह जो चाय की ऊपर चक्कर बने इनकी अपने मुवमेंट देखिया चलते हैं यहां से यहां की नहीं चलते हैं अरे कहां चलते हैं बिल्कुल नहीं चलते हैं समुदर का लहरे नहीं है जो चलेंगी ठीका जी वहीं पर बन वेव तो कही प्रकार की वेव सम पढ़ने वाले हैं ठीक है ना तो पहली आई दिखते हैं सबसे पहले पढ़ते हैं What are progressive wave? क्या बोलते हैं? Progressive wave. Hindi मेंने बोलते हैं Pragaami, progress करने वाली wave. Progress करने वाला इंसान कभी पीछे मुड़के नहीं देखता, तो water progressive wave, when disturbance is created continuously in a medium, then the particle of the medium vibrate to and fro then mean position without leaving their place, the disturbance move forward, we move forward, the wave thus produce are called progressive wave, clear यसो नो, क्या है भाई साब, एक medium ले लीजिए, यहां पर एक तार को कस दीजिए, दो एंड के बीच में, और लगा तार इस पर धन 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 मारते जाए, बोले हाँ है न, यहां से क्या होगा, आपका जो वाईबरेशन है आँगे ट्रेवल करता जाएगा कि नहीं ट्रेवल करता जाएगा, बोलिये, करेगा कि नहीं करेगा, इसको बार बार जर्क देते जाएगे, तो यहां का वाईबरेशन क्लियरली आँगे ट्रेवल करता जाएगा कि नहीं करता जाएगा, इसको बोलते ह है हम progressive wave when to when disturbance is created continuously disturbance continuously create kaya jai in a medium then the particle of the medium vibrate to and fro about their mean position without leaving their place be na unki jaghe ko chode henna the disturbances move forward the wave thus produce are called progressive wave koi dikhka tha kya chali to ye ho gai progressive wave ki definition progressive wave ki definition abai ye baat karte hai stationary wave ki baat kalte hai kis ki baat kalte stationary when two identical waves of equal frequency travel along the same line but opposite direction superimpose then the resultant wave thus forms called stationary wave the energies does not transfer from one particle to the another particle यह क्या है इसको समझना पड़ेगा आराम से वेंट्टू identical wave of equal frequency travel along the same line but in opposite direction यह देखिए भी यह यह वोई कप वाली बात है क्या हुए यहां पर आपने कप में उपर से सुगर का क्यूब डाला टूप हां जी आपकी तो बिस्किट तूटके गरती है ऐसे ही समझ लो तो जैसे यह क्यूब यहां पर पड़ा disturbance हुआ इसने क्या create करें waves create करीं बोले ऐसो नो create करीं अब यह waves जाकर के जैसे boundary में टकड़ाएं तो opposite direction में मतलब एक wave यहां वाली और एक wave यहां वाली वहां से same frequency की wave लोटी की नहीं लोटी जितनी frequency इसकी थी जाने वाली waves की उतने frequency की waves लोटी की नहीं लोटी तो उनमें क्या हुआ superimpose हो गई वो waves क्या हो गई वही मैंने बता है principle of superposition तो जब दोनों waves superimpose हो जाती है तो फिर waves के नए pattern आपको समझ में आते हैं कुछ जगे waves उठाओ बन जाता है और कुछ जगे waves दबाओ यानि की depth में चली जाती है yes or no तो इसको बोलते है standing wave क्या बोलते हैं इसको याद रखिए standing wave में यहां की energy इसी की पास रहेगी इसको नहीं मिलेगी इसको नहीं मिलेगी मगर progressive wave में ऐसा नहीं होता है progressive wave में यह अपनी energy baju वाले को दे देता है medium मगर standing wave में ऐसा नहीं होगा यहां का जो बन रहा है, यह जो हम पूपर की तरफ उठ रहा है, यह अपनी जगह ही उठ करके रुख जाएगा, clear होगी मेरी बात के नहीं होगी, आगे बास सम्झे में, तो भाई, what are stationary waves, when two identical waves of equal frequency travel along the same light but line, but in the different, but in opposite direction, superimposed, then resultant wave thus formed is called stationary wave, the energy does not transfer from one particle to another particle, इसमें energy एक जगे से दूसरे जगे में transfer नहीं होगी, बोले clear है की नहीं clear, अगला है, how many types of stationary waves are there, कितने type की stationary wave होती है, write one example, there are two types of stationary waves, यह मैं आपको बता रखा है, waves के type, transverse wave and longitudinal wave, transverse wave, if the direction of propagation of mechanical wave perpendicular होता है, याद है, तो उसको, पढ़ देता हूम मैं, if the during the propagation, the mechanical wave in the medium, the particle of the medium vibrate along their mean position in direction perpendicular to the direction of the wave propagation, then the wave is called transverse wave, इसपे चर्चा हो चुकिये, अगला, longitudinal wave, during the propagation of mechanical wave in the medium, the particle of the medium vibrate along their mean position, है ना, along, in, along the, the particle vibrate along their mean position, along the direction of wave propagation, along the direction of their wave propagation, this, this type of wave is called longitudinal wave, बोली क्लियर है, चली बच्चो, अगला क्श्या आता है, बहुत इंपूर्टन क्श्या रेखि, बहुत इंपोर्टन क्श्या है, Here the particle of the medium vibrate about their mean position along the direction of the propagation of wave बिल्कुल सही Crust and trough are some crust and trough are he, troughs are formed in the medium, compression and refraction are formed in the medium. These waves can travel through solid and on the surface of liquid. ये जो वे होती है, transverse wave, ये solid में travel होती है and on the surface of the liquid, these waves can travel through solid, liquid and gas. ये solid में भी, liquid में भी, gas में भी travel कर सकती ही. याद केजी, मैंने आपको बताया था. Transverse wave जो होती है, these waves travel through solid, liquid, through solid and the surface of liquid. मगर जो longitudinal wave होती है, वो solid में भी, liquid में भी और gas में भी. जैसे sound is a longitudinal wave, sound gas में भी flow होती है, मगर transverse जो होती है solid में भी और liquid में भी, transverse gas में, sorry, उसमें flow नहीं होगी, air में, clear हो गया, यह तो vacuum में फिर होगी, है ना, मैंने आपको example बताया थे, यहाद करिया, हथोड़ी से यहाँ मारा था solid में, यहाँ से मारा था, तो जब यहाँ से मारा था, तो कौन सी wave create हुई थी, longitudinal, और जब यहाँ उपर से मारा था, तो मैंने कौन सी wave create करके रिखाई थी, transverse, तो solid में दोनों प्रकार की wave create होंगी, है ना, solid में दोनों प्रकार की wave होंगी, longitudinal भी और transverse भी, ठीक, अच्छ, ओके, अब एक बात करते हैं, कि bats can ascertain distances, direction and nature of the sizes of the obstacle, without any eyes, चमगादरों की आँख नह मैंने आपको बताया था, कि bats जो होते हैं, वो ultrasonic wave छोडते हैं, क्या छोडते हैं, ultrasonic, और वो यहाँ से, मुह से ultrasonic wave भेजेंगे, अब वो टकरा करके वापस आएगी, उससे उनको पता लग जाता है, कि यह object कितनी distance पे है, समझ गए, और इसका calculation कर लेते हैं, तो लिखा ह है, bats can hear the ultrasonic wave, bats जो होते हैं, ultrasonic wave सुन सकते हैं, the frequency greater than 20,000 Hz, मतलब हम लोग समझ नहीं पाएंगे, सुनाई नहीं देगे हमको, it emits ultrasonic wave which travels in the medium, strike with the obstacle and come back, by the time taken in this process, the position of the obstacle can assist, क्या, मतलब कितनी बढ़िया बैट को इन लोगो ने imagination दिये, भगवान लोगों ने, वो बिना calculation, बिना physics जाने, वो distance का पता लगा लेता है, raise भेज करके, समझ या है, sound भेज के, clear हो गया, कि नहीं हो clear, चलिए, चलिए बच्चो, अगला आ गया question, सबसे important इस chapter का, what are progressive wave derive its equation, ये सबसे important derivation इस chapter का, progressive wave का equation drive करना, सबसे important जो derivation है, वो है progressive wave का equation, इसको आपको बहुत अच्छे समझना होगा, ये इस chapter की बड़ी ही महान चीज है, theory, theory बता देता हूं, consideration, when the disturbance produced from the body, executing simple harmonic motion, propagates in the medium, then the particle of the medium vibrate to and fro about the mean position, and the disturbance advances in the medium, the waves thus produce are called progressive wave, चलिए, देखिए, क्या हो रहा है, किसमें क्या रहा है, कि the disturbance produced from a body, कोई body है, उसका कोई particle है, उसका particle SHM execute कर रहा है, क्या execute कर रहा है, SHM, मतलब simple harmonic motion, executing simple harmonic motion, propagates in the medium, तो अगर कोई particle simple harmonic motion कर रहा है, तो उसके disturbance का ये वेब बनेगा, ये वेब दिया गया, इसको बोलते है, प्रपोगेसिव, वेब, consider a harmonic wave propagated in a medium along the positive direction x-axis, एक वेब है, जो कि x-axis की positive direction में travel कर रही है, the speed of the propagation of the wave is V, जो wave चल रही है, वेब की velocity कितनी है बिच्चो, V velocity, वेब की velocity भी है, its source is at origin, यहाँ पर जो source है, वेब का कहाँ पर है, origin पर है, okay, as the source is executing shm, then the displacement of the particle situated at o at an instant be given by y is equal to a sin omega t, अब यहाँ से मेरा काम सुरू होता है, ठीक है, चले देखे, तो क्या का गया है, यहाँ पर कोई particle है, एक कोई particle है, और वो particle क्या perform कर रहा है, simple harmonic motion, और simple harmonic motion, जब particle करता है, तो जैसे कि एक medium का एक particle है, यह medium का particle इपनी mean position में है, यह यहाँ गया, फिर वापस आया, फिर इधर आया, फिर इधर आया, तो इसके corresponding, इसके vibration के corresponding medium में एक disturbance travel कर जाएगा, देखे, कैसे हुआ था, यहाँ गया, यह उपर, फिर वापस आया, फिर में, यह one wave है, clear हो गई, मतलब यह इतना disturb हुआ है, और इसके, इसका जो disturbance है, वो medium का particle, यहाँ से ले करके, यहाँ तक travel कर दिया है, anyone, कुरूज समझ में आई, तो यह क्या है, displacement बदल रही है, why, तो मैंने इसका grab बनाया था, यह बारबर travel होई जा रहा था, यह बारबर travel होन हर्मोनिक बोलते है, तो मैंने जो इसका displacement equation आएगा, इस wave का, वो क्या बनेगा, y is equal to a sin omega t, बोले बनेगा की नहीं बनेगा, y is equal to a sin omega t, यहाँ पर t क्या आपको पता है, t जो है, किसी भी समय का time है, instant of time, और a क्या है, amplitude है, और omega क्या है, angular frequency, so better you know, omega is equal to 2 pi by t, यह आंते हैं new, here new is the frequency and t is the time period, ठीक, अभी देखिए यह जो equation है, यह time domain में, यह किस में है, time domain में, मतलब यह जो, यह जो access जा रही है, यह time की access है, और यह जो ऊपर है, यह displacement का access है, तो I can say, where new is the frequency and t is the time period, अब देखिए भई, वेब जो है, wave की speed कितनी है, V, कितनी है वेब की speed, V है, यह आ चल रही है, कितनी speed से, V की speed से, वेब मेडिया में चल रही है, ठीक, since the speed of the wave is V, तो अगर आप t time में, so the distance, distance will reach to the point P at a distance X from the origin, अब मान लो जरी वेब किसी point से start हुई थी यहां से, O point से, ओके, तो वेब की velocity कितनी है, V है, यह जो wave travel हो रही है, उसकी velocity कितनी है, V, तो T time में यह wave किसी distance तक पहुँच जाएगी, पहुच जाएगी कि नहीं पहुच जाएगी, T time तक यह जो wave है, यह distance तक पहुच जाएगी, मान लीजी T time तक, small t time तक यह wave जो है, यह कितनी distance पर पहुच जाती है, X distance पर, कितनी distance पर, X distance पर पहुच जाती है, clear, तो आप इक्विशन बनेगी तो यहां पर थोड़ा सा कल्कुलेशन लगीगी देखे बच्चों यहां पर हमको एक्विशन बनाना है तो यह एक्विशन ऐसे बनेगी अम मैं इसको क्लियर करने की कोशिश करूँगा आपको यह क्विशन टी माइनस एक्वाई भी वनेगी यह थोड़ा सा लॉजिकल है यहां पर यह कहरा वियर न्यू इस दा फ्रिक्वेंसी एंटी इस दा टाइम पिलड कैपिटल टी इस दा सिंस दा स्पीड अप्ट वेविस भी हैंस दा ड इस दिस्टर्बेंस जो है पॉइंट पी पर पहुंच जाएगा यह मान लो किसी पॉइंट पर दिस्प्रेस्मेंट वाई है तो यह दिस्टर्बेंस जो है एक्स दिस्टेंस पर पॉइंट पी पर पहुंच जाएगा ठीक है ना एक्स दिस्टेंस पर पॉइंट पी पर पह लिखना है, ठीक ना, तो हमको xyv को क्या करना पड़ेगा, पीछे करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ तक का जो time maintain हो रहा है, यहाँ तक का जो time कितना आ रहा है, x upon v second, clear है, तो हमको equation यहाँ से wave की लिखनी है, तो हम क्या करेंगे, xyv second को पीछे की और लेके जाएंगे, मतलब पीपर जो wave बन रही है, देखिएगा, धिहान से याद रखेगा, मैं इस point P की wave बता रहा हूँ, मैं इस point की wave नहीं बता रहा हूँ, अभी मैं इस point की wave बता रहा था, तो आपका answer क्या था, y equal to a sin omega t, is equal to y equal to a sin omega t, okay, a sin omega, और t की value कितनी x upon v, तो यह origin से बनने वाली wave का equation हो ग पर आपको wave का equation देना, तो ध्यान से देखिए, इस particular point पर, जो t है, वो कितना है, t equal to x upon v, इस point पर t equal to x upon v है, तो क्या जूड़ेगा, इधर लेकर क्या यह, t minus x upon v का term बन जाएगा इसका factor, और y is equal to a sin omega t minus x by v, यह बन जाएगी wave की equation, यह बन जाएगी wave की equation, a sin omega t minus x upon v, क्योंकि यह जो इस point पर t equal to x, y, v है, t equal to x, v, तो उसको आपको minus करना पड़ेगा, x upon v को time से, random time से, x upon v को minus करना पड़ेगा, clear है, तो इस point, the displacement of the particle situated at point p, यह particle का displacement है, थास, at any instant t, the displacement of the particle, particle का displacement कितना है, a sin omega t minus x upon v, x upon v time है, वहा तक पहुचने का, the display, the particle of the medium situated at point p, will begin vibrate after x by v second, मतलब, particle p पर बैठा हुआ, particle जो है, x by v second के बाद, vibrate होना सुरू हो जाएगा, from the particle situated at o, thus, in time t, the displacement of the particle p, will be the same as the particle that o, after x by v second, therefore, instead of small time t, equation one should write at t minus x upon v, ठीक है, तो यह कह दिया, हैं, लोगों ने अपना बता दिया है, कि आप time t के place पर, आप यदी point p की बात कर रहे हैं, क्योंकि वो particle उतने time के बाल vibrate करना सुरू होगा, तो आप t minus x upon v कर दीजिए, ठीक है, equation two shows a progressive wave, देखे, अभी wave जो है, इधर की और चल रही थी, आंगे की और, right side, तो t minus x upon v हुआ है, अगर वेव इधर की और चलेगी, तो क्या होजागा, t plus x upon v, minus की जागा, plus, equation two shows progressive wave propagating along the positive direction of x axis, with the velocity v, as progressive wave is traveling along the negative direction of x axis, then the equation of the wave is equal to y equal to a sin omega t plus x by v, तो आपको समझ माना चाहिए, कि अगर वेव इधर की और move कर रही है, तो wave का equation क्या बनेगा, y equal to a sin omega t minus x upon v, clear, और अगर इस तरफ move कर रही है, तो y is equal to a sin omega t plus x upon v, clear है, बूले clear हो जागा न, t plus x upon v, तो ये दोनों wave के equation बन चुके है, अब इसके अलग-अलग form भी देख y is equal to a sin omega, अभी अपने क्या देखा, y equal to a sin omega bracket में t minus x upon v, यही तो देखा आपने, y equal to a sin omega bracket में t minus x upon v, यह t minus x upon v, आप जानते हैं, omega की value क्या होती है, 2 pi new, 2 pi new, तो y is equal to a sin 2 pi new bracket में t minus x upon v, new की value होती ही v upon lambda, क्यों, क्योंकि v is equal to होती ही new lambda, so new equals to होता है v upon lambda, तो जहाँ new है, वहाँ v upon lambda पुट कर देख, तो a sin 2 pi, इसकी जगे कितना हो जागा, new upon, 2 pi new की जगे, v upon lambda, और t minus x upon कितना, v, अब इसको अंदर कर देजी, तो यह बन जाएगा, y is equal to a sin, a sin, 2 pi अंद बाहर है और lambda बाहर है, v अंदर चला गया, तो क्या बन गया, vt, क्या बन गया, vt, और v से भी क्या हो गया, cancel, कितना बन गया, x, vt minus x, तो यह बन गया, भाई साब, a sin 2 pi, vt minus x, यह है progressive wave का equation, क्या है यह progressive wave का equation, बोले clear है एक्टम, ठीक है, तो यह बहुत important है, यह चीज, इसको आप बार-बार करिए, चली देखिए, अब next question के ओर चलते हैं, अगला हमारा है, यहाँ पर question, short answer type question का question number one, explain newton's formula for velocity of sound in air, अब हम लोग यहाँ पर velocity of sound in air, निकालने की बात करेंगी, कि velocity of sound in air कैसे निकाल जाती है, चली देखिए बच्चों, यह theoretical proof है, इसको आपको मान करके चलना है, newton's के बारे में, explain the newton's formula for velocity of sound in air, from purely theoretical consideration, newton gave empirical relation to calculate the velocity of sound in a gas, newton ने जो formula दिया, किसी gas की velocity find करने का, किसी sound की velocity find करने का, velocity of sound in a gas, gaseous medium के लिए newton ने formula दिया, लिख लिए जे, velocity of the sound is equal to under root, bulk modulus upon density, यह formula था newton का, ठीक ना, यह आपको याद करना पड़ेगा, यह जो formula था, यह bulk modulus upon density का formula newton ने दिया था, gas की speed को पता करने के लिए, फिर आंगे क्या होता है, लिखा हुआ है, where b is the bulk modulus and rho is the density, sound travels in a gas in the form of compression and refraction, newton assumes that the changes in pressure and volume of a gas when sound waves are propagated through it is isothermal, यह बहुत बड़ी गलती newton की, newton ने यह मान करके चले, कि जब sound travel करता है, तो यह process जो होती है, isothermal होती है, मतलब medium का कोई भी temperature change नहीं होता है, sound के travel होने पर, medium का कोई भी change, कोई चीज़ चेंज नहीं होती है, clear हो गया, तो भाई, the amount of heat produced during the compression is lost and is lost to the surrounding and similarly, the amount of heat lost during the refraction is gained from the surrounding, मतलब क्या है, भाई, isothermal है process, मतलब change in temperature equal to कितना, zero, मतलब जितना temperature बढ़ेगा, उतना घड़ जाएगा, यह line अच्छे से पढ़ी है, यही लिखा है, the amount of heat produced during compression is lost to the surrounding and similarly, amount of heat lost during refraction is gained from the surrounding, so to as keep the temperature constant, इस प्रकार से कि temperature जो है constant बना रहे, using the coefficient of isothermal elasticity B I, use किया गया, Newton का जो फॉर्मूला बन गया, वो कितना बन गया आपके पास में, V, velocity is equal to B की जगे, B isothermal, आपरों density, clear है, अब हम isothermal density नहीं का लेंगे, कि isothermal density क्या होता है, आइसो थर्मल, bulk modulus क्या होता है, आइसो थर्मल का हमको bulk modulus निकालना है, कैसे निकालेंगे, देखिए, आपको पता है कि, जो condition होती है, आइसो थर्मल की वो होती है, PV equal to constant, याद है, क्योंकि PV equal to होता है, NRT, ideal gases के लिए, N भी constant, R भी constant, TV constant, मतलब PV equal to कितना हो जागा, constant, clear है, अब आपको यह दी PV constant है, तो याद कीजिए, क्या करेंगे, हम लोग, आइसो थर्मल, क्या निकालना है, कोफिशेंट औफ आइसो थर्मल, यह, बल्क मोडुलस निकालना है, बल्क मोडुलस मेन आपको क्या पढ़या था, याद है, बल्क मोडुलस जो आपको बढ़या गया थो बो, पढ़या गया था, change in pressure, upon change in volume upon original volume, ठीक न, cabbage in pressure upon, change in volume upon original volume, यह चीज़ आपको बढ़या गई थी, Bulk Modulus के case में, तो कैसे निकलेगा PV equal to constant से, इसके उपर delta fit करिये, delta किसके उपर, PV के उपर equal to delta constant, constant का differentiation कितना होता है, 0, और PV का differentiation, मैंने क्या rule पता है, first function P into second का differentiation delta V, plus second function V into first का differentiation delta P equal to कितना, 0, clear है, अब देखिए, तो हमको चाहिए, delta, इसको मैं लिख सकता हूँ, delta P into V upon delta V, बोले यह सौनो, हमको यही तो चाहिए, क्योंकि DP उपर रहेगा, V उपर आजाएगा, delta V नीचे रहेगा, तो क्या क्या भाई, अपने पास जुगाड, V delta P की तो जुगाड है, औ delta V को इसको नीचे जान दीजे, तो यहां से लेके जाएए, V delta P इधर रख लिजे, V delta P यहां रख लिया, और P delta V को इधर ले जाए, minus P delta V, clear, और इसको इधर लेके आए, तो V delta P upon delta V, clear, equal to कितना बच गया, minus का pressure, minus का pressure, clear बचा की नी बचा, या इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, V delta P upon delta V, हमको क्या चाहिए था, delta P into V, यहां पर कुछ गरबड़ी हुई है, यह V है, yes, जी हां, यह V delta P है, equal to कितना हो गया, minus P, कितना हो गया, minus P, यह हो गया, minus P, यह हो गया, अपने पास, minus P, इसको मैं और क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ, delta P, clear, और divided by delta V by V, delta V by V, negative sign यहां दे देजिए, तो answer कितना हो गया, P आ गया, clear हो गया, मतलब अब यह क्या था, यह था, bulk modulus, आप लोग को याद है, यह क्या था, bulk modulus, तो bulk modulus किसके equal होता है, pressure के equal, किसके equal होता है, pressure के equal, तो formula में क्या था, उपर bulk modulus था, तो bulk modulus किज़े क्या जाएगा, pressure, क गया, equal to under root P by rho, P by rho, तो यह formula निकल करके आगया, under root P by rho, समझ में आगया, बड़े आराम से करना, बस यह ही calculation है, जो यह से इन लोगों ने दी है, यह कहां से आई है, P V equal to constant से, P V equal to constant से, ideal guess log, अब P V equal to constant में आपने delta लगा दिया, तो delta P V equal to कितना constant के, अब ही, first function into second का differentiation, plus second function into first का differentiation, constant का कितना होता है, 0, ठीक न, आपको क्या बनाना है, delta P upon delta V by V, तो delta P और delta V by V, इसको इदे ले जाए, तो यह हो गया, minus V delta P, और यहाँ बचा है P delta V, तो delta V को यहाँ से नीचे ले आई है, बुली आगया समझ में, और यही तो था अपने पास, change in pressure upon change in volume, upon original volume, delta P upon delta V divided by V, negative इसको दे दीजे, किसके equal आगया, P equal आगया, आगया ना, और इसे को क्या बोलते है, bulk modulus, क्या बोलते है इसको, bulk modulus तो इसकी जगए आपने P रख दिया, तो आपको derivation बन गया, ठीक है, any problem बिटा, तो यह इस तरीके से Newton's के law से हमको speed मिल गई, sound की, क्या मिल गई, speed, sound की मिल ठीक है ना, यह आइसो थर्मल, शुरुआत में Newton ने बोला था, कि जो sound की speed है, वो आइसो थर्मल है, मतलब sound का moment है, वो आइसो थर्मल प्रोसेस है, कौन सी प्रोसेस है, आइसो थर्मल, बाद में आकर के Laplace ने correction कर दिया, Laplace ने कह दिया, भाई साब यह आइसो थर्मल नहीं ह Newton ने निकाली थी sound की speed, 332 meter per second, sorry, 280 meter per second, कितने meter, 280 meter per second, जो आपने पुराना formula देखा है, उसकी यही formula जो लिखा है, इसके हिताब से Newton की speed कितने आई थी sound की, 280 meter per second, but experimentally इसको पाया गया कि यह 332 meter per second है, experimentally जब देखा गया sound की speed तो कितनी है, 332 meter per second है, तो इसके लिए फिर Laplace ने correction किया, कि sound की जो traveling होती है, वो actually isothermal नहीं होती है, वो कौन सी condition में होती है, adiabatic में होती है, और adiabatic में लेकर कि जब इसने proof किया, तो इसको 331.3 मतलब लगभग, 332 meter per second, बिल्कुल सही result आते हैं, आगे बसन में, तो कल हम करेंगे Laplace का correction, Laplace का correction, thank you.